Uttar Pradesh के बाद अब Madhya Pradesh की शिवराज सिंह चौहान सरकार ने आज Love Jihad विरोधी कानून यानी धर्म स्वातंत्र विधेयक 2020 को मंजूरी दे दी है और इसमें जबरन धर्म परिवर्तन करके या बहका के या फुसला के अगर धर्म परिवर्तन करके शादी की जाती है तो दो से लेके दस साल तक की सजा का प्रावधान रखा गया है। और Madhya Pradesh की सरकार की तरफ से, उनके गृह मंत्री की तरफ से कहना है कि ये देश का सबसे बड़ा कानून है और इसमें मौलवी पुरोहित तक को भी शामिल किया गया है, उनके लिए भी सजा का प्रावधान है। हमारे साथ Congress के वरिष्ठ नेता महासचिव Tariq Anwar जी हैं। पहले Uttar Pradesh की योगी सरकार ने अध्यादेश पास किया, अब Madhya Pradesh की सरकार ने कैबिनेट से इसको आज मंजूरी दे दी है, 28 दिसंबर को विधानसभा में लेके आए।
देखिए, बुनियादी तौर पर ये तमाम जो चीज़ें भारतीय जनता पार्टी की तरफ से की जा रही है उसका एक ही उद्देश्य है कि देश की जो मुख्य समस्याएँ हैं उससे कैसे लोगों का ध्यान हटाया जाए। आज देश के सामने जो समस्या है वो है किसानों की समस्या है, मुख्य रूप से बेरोज़गारी है, गरीबी है, भ्रष्टाचार है, महँगाई है। तो लोगों को इस प्रकार से धार्मिक उन्माद पैदा करके लोगों का ध्यान डाइवर्ट करने की एक रणनीति है भारतीय जनता पार्टी की। सब लोग जानते हैं हमारे यहाँ कोई ज़बरदस्ती धर्म परिवर्तन नहीं होता है। लोग स्वेच्छा से अगर धर्म परिवर्तन करते हैं तो ये उनका मौलिक अधिकार है, संवैधानिक अधिकार है। लेकिन उसको ये शक्ल दी जा रही है ख़ास तौर पर ताकि एक जो हमारे देश में एक नफ़रत घृणा की राजनीति जब से भारतीय जनता पार्टी आई है, शुरू हुई है, उसको और बल मिले और ताकत मिले।
इस, इस कानून में ये भी है कि अगर आप स्वैच्छिक धर्म परिवर्तन यानी अपनी मर्जी से भी धर्म परिवर्तन करना चाहते हैं तो छः दिन पहले डीएम को आप इस बात की सूचना देंगे और अगर नहीं देते हैं तो उसमें भी फिर सजा का प्रावधान है।
देखिए, हमको जहाँ तक, मैं तो कोई कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट नहीं हूँ, संवैधानिक जान जानकार नहीं हूँ, लेकिन जहाँ तक मुझे लगता है कि जो संवैधानिक प्रावधान है, हर व्यक्ति को जो मौलिक अधिकार है कि वो उसके व्यक्तिगत मामले में कोई दखल सरकार की तरफ से नहीं दिया दिया जाना चाहिए। लेकिन ये सरकार सारा जो मौलिक अधिकार है उसको धीरे धीरे समाप्त करने में लगी है।
तारिक जी, एक आखिरी सवाल, क्योंकि पहले से इस तरह के कानून एग्जिस्ट कर रहे हैं कि जबरन धर्म परिवर्तन करना हो, किसी नाबालिग को अगर आप कुछ आ, करते हैं, प्रवोक करते हैं, इन सब चीज़ों के लिए पहले से भारतीय संविधान के तहत, आईपीसी की धाराओं के तहत कानून बने हुए हैं। ऐसे में इस तरह का कानून लाना, इसका उद्देश्य क्या देखते हैं?
देखिए, इसका उद्देश्य स्पष्ट है, जैसा मैंने कहा, कि जो लोगों के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा जो पोलराइजेशन हो सकता है, ध्रुवीकरण की जो राजनीति भारतीय जनता पार्टी की है, यही उसके पीछे एक कारण है मुख्य रूप से। और आपने बिल्कुल सही कहा कि कानून में सारे प्रावधान मौजूद हैं पहले से, लेकिन बार बार इन चीज़ों को एक अलग ढंग से लाने की जो कोशिश होती है, उसका उद्देश्य यही है कि कैसे हम लोगों के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा घृणा पैदा कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा नफ़रत पैदा कर सकते हैं।
तो साफ तौर से, लेकिन बड़ा सवाल यही है कि जब आईपीसी के धाराओं के तहत पहले से ही फोर्स्ड conversion या जबरन धर्म परिवर्तन को लेके कानून में सजा का प्रावधान है, कानून बने हुए हैं, इसके बावजूद जिस तरह से Uttar Pradesh या Madhya Pradesh की सरकारें Love Jihad के नाम पे इस तरह का सख्त कानून ला रही है, उसको लेकर अब सवाल उठना लाजमी है। कैमरामैन रफीक के साथ Ajay Jha, गो न्यूज़।